31 जुलाई सन 1880 बनारस से चार मील दूर लम्ही गाँव में जन्म हुआ भारत के एक महान साहित्यकार मुंशी प्रेमचंद का। हिंदी साहित्य में अनुपम रचनाओं के लिए उनका नाम बहुत ही आदर के साथ लिया जाता है। उन्होंने कई उपन्यास लिखे और बहुत सी कहानियाँ। कहानियाँ देश प्रेम की, बच्चों के मर्म स्पर्शी भावनाओं की, क्रांति की और समाज में सामाजिक बुराइयों के पर्दाफाश की और एक साधारण आम इंसान की, जिसे आप किसान भी कह सकते हैं और मजदूर। मुंशी प्रेमचंद ने बहुत ही साधारण से लोगों के साथ कहानी को जीना सिखाया। इन लोगों के अभावों से भरे जीवन में छोटे छोटे सुखों और खुशियों को सहेजा। शायद इसीलिए ये पात्र अमर हो सके और आज भी ये पात्र हमारे साथ शामिल हैं। हर पल हम इन्हें अपने आसपास देख सकते हैं, इनके अनुभवों को महसूस कर सकते हैं। इन्हीं अनुभवों पर आधारित है मुंशी प्रेमचंद की कहानी JURMANA.
ऐसा शायद ही कोई महीना आता कि अल्लाह रखी के वेतन से कुछ JURMANA न कट जाता। कभी कभी तो उसे छह के पाँच ही मिलते। लेकिन वो सब कुछ सहकर भी सफ़ाई के दरोगा मोहम्मद खैरात अली के चंगुल में कभी नहीं आती। खान साहब की मातहती में सैकड़ों नौकरानियाँ थीं। किसी की भी तलब न करती।
तलब? तलब का क्या मतलब होता है?
तलब का मतलब होता है कि जो काम हम करते हैं उसके बदले में जो हमको पैसे मिलते हैं, वेतन मिलता है या उसको तनख्वाह जो मिलती है, उसको हम तलब कहते हैं। किसी पर JURMANA ना होता, ना डांट ही पड़ती। खान साहब ने एक नाम थे, दयालु थे, मगर अल्लाह रखी उनके हाथों बराबर ताड़ना पाती रहती थी। वो कामचोर नहीं थी, बेअदब नहीं थी, फूहड़ नहीं थी, बदसूरत भी नहीं थी। पहर रात को ठंड के दिनों में वो झाड़ू लेकर निकल जाती और नौ बजे तक एक चित्त होकर सड़क पर झाड़ू लगाती। लेकिन फिर भी उस पर JURMANA हो जाता। उसका पति हुसैनी भी अवसर पाकर उसका काम कर देता, लेकिन अल्लाह रखी की किस्मत में JURMANA देना लिखा था। तलब का दिन औरों के लिए तो हंसने का होता, लेकिन अल्लाह रखी के लिए रोने का। उस दिन उसका मन जैसे सूली पर टंगा रहता, न जाने कितने पैसे कट जाएँगे।
वो परीक्षा वाले छात्रों की तरह बार बार जुर्माने की रकम का तखमीना करती।
हम्म। तखमीना? तखमीना का क्या मतलब होता है?
तखमीना का मतलब होता है कि एक अनुमान लगाना, जिस तरीके से तुम परीक्षा देते हो, उसमें कौन से प्रश्न होंगे, उसमें कितने अंक आएँगे, उनका एक अनुमान जो हम लगाते हैं, उसको बोलते हैं तखमीना करना। उस दिन वो थक कर जरा दम लेने के लिए बैठ गई थी। उसी वक्त दरोगा जी अपने इक्के पर आ रहे थे।
दारोगा? कौन सा दारोगा? वो पुलिस वाला दारोगा?
नहीं नहीं, सफ़ाई का दरोगा। वो कितना कहती रही, हुजूर अली, मैं फिर काम करूँगी। लेकिन उन्होंने एक नहीं सुनी। अपनी किताब में उसका नाम नोट कर ही लिया। उसके कई दिन बाद फिर ऐसा ही हुआ।
ये लो लाला एक पैसा। सेवा ही दे दो।
हम्म, सेवड़े ही दे दो। ये ले। और सुन दुकान के सामने तमीज से ढंग से झाड़ू मारा कर। हमारे जो दरोगा जी है ना इनसे पूरी जान पहचान है समझ गए?
समझ गई लाला।
हम्म, समझ गई लाला।
हम्म, ये भी कोई बात हुई भला? अब मुर्दार की हिम्मत तो देखो दरोगा से पहचान होने की धमकी दिया जा रहा है। दरोगा न जाने कौन सी दुश्मनी है। हर दबे का जुर्माना मेरे वेतन में से ही जाता है।
सलाम हुजूर।
हम्म तो ये हो रही है सफ़ाई है?
नहीं हुजूर हुजूर मेरा यकीन कीजिए बस बस दम लेने बैठी ही थी कि आप
झूठ सरासर झूठ। तुझे तो सजा मिलनी ही चाहिए। काम चोर।
ना जाने कहाँ छिपा रहता है। जरा भी सुस्ताने लगो कि भूत की तरह आकर खड़ा हो जाता है। उसका नाम तो उसने दो ही दिन लिखा था, पर जुर्माना कितना करता है ये तो अल्लाह जाने। कहीं आठ आने से बढ़कर रुपया ना हो जाए। वो सिर झुकाए वेतन लेने जाती और अनुमान से कुछ ज़्यादा ही कटा हुआ पाती। कांपते हाथों से रुपए लेकर आँखों में आँसू भरे लौट आती। किससे फरियाद करे? दरोगा के सामने उसकी सुनेगा कौन?
आज फिर वही तलब का दिन था। इस महीने में उसके बच्चे को खांसी और ज़ोर आने लगा था। ठंड भी तो खूब पड़ी थी। कुछ तो ठंड के मारे और कुछ बच्चे के रोने चिल्लाने के कारण उसे रात रात भर जागना पड़ा। कई दिन काम पर जाने में देर हो गई थी। दरोगा ने उसका नाम लिख लिया था। अब की तो आधे रुपए कट जाएँगे, आधे भी मिल जाए तो गनीमत है। कौन जाने कितना कटा है। उसने तड़के बच्चे को गोद में उठाया और झाड़ू लेकर सड़क पर जा पहुँची।
तो चुपचाप बैठ जा वहाँ पे। ना मालूम कितना JURMANA लग चुका होगा। अभी दरोगा साहब आएँगे ना, तेरे नाक कान काट के ले जाएँगे। बना लिया, पुचकार लिया, कोई मतलब ही नहीं है। मुझे काम करने दे। नहीं तो ये मैंने छह की जगह पाँच में मिले थे, कोई बोला जूं तक नहीं रहेगी किसी के कान पे। अभी एक ऐसा झाड़ू दूँगी ना। नहीं तो अभी दरोगा दाढ़ी झाड़ भी आता ही होगा बस। कहाँ से? बैठा चुपचाप।
अल्लाह रखी।
हुजूर।
कुछ कहा तुमने?
हुजूर, नहीं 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 हुजूर, मैं मैं इसे डांट रही थी हुजूर, मार भी रही थी।
क्यों? क्या हुआ इसको?
हुजूर, बुखार आता है हुजूर।
तो इसको यूँ छोड़कर रुला क्यों रही है?
क्या करें हुजूर, गोद में लिए लिए काम भी कैसे होगा?
तो छुट्टी क्यों नहीं ले लेती?
तलब कट जाएगी, गुजारा कैसे चलेगा हुजूर?
अच्छा चल, इसको उठा और घर जा। हुसैनी लौट कर आए तो उसे झाड़ू लगाने के लिए बोलना। चल। और सुन, एक बात बता, तूने दाढ़ी जार क्यों कहा मुझे?
जी?
गाली क्यों दे रही थी मुझे?
संध्या समय हुसैनी और अल्लाह रखी दोनों तलब लेने चले। अल्लाह रखी बहुत उदास थी।
अब तू इतना चुपचाप रह भी ले तो कौन जाने। अरे दरोगा ने सुन लिया तो सुन लिया, तलब ही कटेगी ना। अब तेरी जान की कसम खाकर कहता हूँ, दारू या ताड़ी नहीं पीऊँगा, बस समझ लिया कि हराम है।
तलब ही कटती तो कोई बात थी, पर लगता है कहीं बर्खास्तगी ना हो जाए। मेरी जीभ क्यों नहीं जल गई? क्यों कर मैंने उसे दाढ़ी जार कह दिया?
अरे बर्खास्त करेगा तो पूछूँगा नहीं कि किस इल्जाम पर बर्खास्त करते हो। कोई अंधेर है और फिर गाली देते किसने सुना, जिसे चाहे बर्खास्त कर दे।
और जो यहाँ सुनवाई ना हुई तो सीधा पंचायत में जाऊँगा, चौधरी के दरवाजे पर।
रहने दो। अगर इतना ही एका होता तो क्या तीन बरस से दरोगा हमारी लगातार JURMANA काट पाता? चंपा, नजीबन, सुदिया, जहूरन, सबसे ज़्यादा काम करने पर भी आज तक दरोगा की नज़र पर कामचोरी बनी हुई हूँ। जी तो चाहता है आज तनख्वाह लेने ही ना जाऊँ।
कैसी बातें करती है तू?
ठीक ही तो कहती हूँ, सबके सामने बर्खास्तगी होने से तो अच्छा है कि जाऊँ ही ना।
और जो वेतन ना लिया तो लेनदार छोड़ेंगे क्या? परचूनिए का एक रुपया भी तो देना ही है, वरना फांके भी देखने पड़ेंगे।
यही सोचती हूँ, जाना तो पड़ेगा ही। क्या पता आज आखिरी तनख्वाह लेनी हो।
फिर भी अल्लाह रखी का मन शांत ना हुआ। मुख पर विषाद का धुआँ सा छाया हुआ था। दरोगा क्यों गाली सुनकर भी बिगड़ा नहीं? उसी वक्त उसे क्यों नहीं बर्खास्त कर दिया? ये उसकी समझ में नहीं आया। वो कुछ दयालु मालूम होता था। उसका रहस्य वो ना समझ पाती थी और जो चीज़ हमारी समझ में नहीं आती है ना, उसी से हम डरते हैं। केवल JURMANA करना होता तो उसने किताब पर उसका नाम लिखा होता। उसको तो बाहर निकालने का इस बार वो पक्का निश्चय कर चुका है। तब भी दयालु हो गया था। उसने सुना था कि जिन्हें फांसी दी जाती है, उन्हें अंत समय में खूब भर पेट मिठाई खिलाई जाती है। जिससे मिलना चाहो, उससे मिलने दिया जाता है। आपकी तो निश्चय बर्खास्त करेगा। ये सब बातें अल्लाह रखी के दिमाग में चल रही थी। म्यूनिसपैलिटी के दफ्तर आ गया। हज़ारों सफ़ाई करने वाली जमा थी। रंग बिरंगे कपड़े पहने, बनाव सिंगार किए। पान सिगरेट वाले भी आ गए, खोमचे वाले भी आ गए। पठानों का एक दल भी आसामियों से रुपए वसूल करने आ पहुँचा था। वो दोनों भी जाकर खड़े हो गए। वेतन बटने लगा। पहले औरतों का नंबर था, जिसका नाम पुकारा जाता, वो लपक कर जाती और रुपए लेकर दरोगा को मुफ़्त की दुआएँ देती हुई चली आती। चंपा के बाद अल्लाह रखी का नाम बराबर पुकारा जाता था। आज अल्लाह रखी का नाम उड़ गया। चंपा के बाद जहूरन का नाम पुकारा गया, जो अल्लाह रखी के नीचे आता था। अल्लाह रखी ने हताश आँखों से हुसैनी को देखा। औरतें उसे देख देख कर काना फूसी करने लगीं। उसके जी में आया, घर चली जाए। ये उपहास नहीं सहा जाता। ज़मीन फट जाती कि उसमें समा जाती। एक के बाद दूसरा नाम आता गया और अल्लाह रखी सामने के वृक्षों को देखती रही। उसे अब इसकी परवाह नहीं थी कि किसका नाम आता है, कौन जाता है, कौन इसकी ओर ताक रहा है, कौन उस पर हंसता है।
अचानक अपना नाम सुनकर वो चौंक उठी। धीरे से उठी और नवेली दुल्हन की तरह धीरे धीरे पग बढ़ाती हुई खजांची के पास तक पहुँची। खजांची ने पूरे छह रुपए उसके हाथ पर रख दिए। उसे बहुत आश्चर्य हुआ। खजांची ने भूल तो नहीं की। तीन बरसों में पूरा वेतन तो कभी मिला ही नहीं। और अब की तो यह सोच के आई थी कि आधा भी मिले तो बहुत है। वो एक सेकंड वहाँ खड़ी रही कि शायद खजांची उससे रुपए वापस मांगे। जब खजांची ने कहा, अब क्यों खड़ी है? जाती क्यों नहीं? तब वो धीरे से बोली, ये तो पूरे रुपए हैं। खजांची ने चकित होकर उसकी ओर देखा। तो और क्या चाहती है? कम मिले? कुछ JURMANA नहीं है। नहीं नहीं, आपकी कुछ JURMANA नहीं है। अल्लाह रखी चली। पर उसका मन प्रसन्न नहीं था। वो बार बार पछता रही थी कि उसने दरोगा जी को गाली क्यों दी थी।